जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका Sbg Channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे एमपी बोर्ड 10th क्लास और 12th क्लास के रिजल्ट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि एमपी बोर्ड 10th क्लास और 12th क्लास का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। 25 मई को दोपहर के साढ़े बारह बजे हमारा रिजल्ट आ चुका है। लेकिन जब आप 10वीं क्लास का अपन रिजल्ट चेक कर रहे हैं तो 10वीं क्लास का जब रिजल्ट चेक करते हैं तो वहाँ पर हमें दिखाई देता है एक विषय में तो हमें क्या दिखाई देता है, एक विषय में हमें हैज दिखाई देता है और एक विषय में हमें Supth लिखा हुआ दिखाई देता है। अगर आप 12th क्लास के स्टूडेंट हैं, 12वीं क्लास के स्टूडेंट हैं, तो वहाँ पर केवल एक विषय में Supth लिखाई दिखाई देता है आपको और 10वीं क्लास में केवल हैज और Supth दिखाई देता है। अब दोस्तों इसका मतलब क्या होता है पूरी जानकारी को हम देखेंगे वीडियो के माध्यम से। वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ में। देखिए दोस्तों क्या होता है कि अगर आप 10वीं क्लास के स्टूडेंट हैं और हैच दिखाई दे रहा है और Supth आपको दिखाई दे रहा है, इसका सीधा सा मतलब है, इसका सीधा सा मतलब है कि आपको सप्लीमेंट्री आई है, ठीक है। इसका क्या है, इसका सीधा सा मतलब है आपको सप्लीमेंट्री आई है। अब आपको क्या करना है, सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना है। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको यहाँ पर सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना है। सीधी सी बात, सप्लीमेंट्री का फॉर्म कैसे भरना है जल्दी वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और सप्लीमेंट्री का फॉर्म 10वीं क्लास को दोनों विषयों का भरना है। एक तो हैज दिखाई दे रहा है उस वाले सब्जेक्ट का भरना है, एक Supth दिखाई दे रहा है उस वाले सब्जेक्ट का भी भरना है। यानी कि 10वीं क्लास के जो भी स्टूडेंट हैं, अभी मैं 10वीं का बता रहा हूँ, 10वीं के जो भी स्टूडेंट हैं हैज और Supth लिखा है, इसका सीधा सा मतलब है आपकी सप्लीमेंट्री आई है। अब आपको सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना है। अब कौन-कौन से विषय का सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना है, जिसमें हैज दिखाई दे रहा है उसका भी फॉर्म भरना है, जिसमें Supth दिखाई दे रहा है उसका भी फॉर्म भरना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे 12th क्लास के स्टूडेंट के लिए। तो 12th क्लास के जो भी स्टूडेंट है उनको क्या करना है, 12th क्लास के स्टूडेंट की मार्कशीट है उसमें केवल एक विषय में आपको Supth दिखाई देगा, केवल और केवल एक विषय में Supth दिखाई देगा, ठीक है। एक विषय में, अगर एक से ज़्यादा विषय में दिखाई देता है तो फिर फेल होता है, ठीक है। लेकिन जो 12th में सप्लीमेंट्री मिलती है वो एक विषय में मिलती है, 10वीं क्लास में दो विषय में, जिसमें से एक विषय में Supth दिखता है और एक विषय में हैज दिखता है। और जो 12th क्लास के स्टूडेंट है उनको एक विषय में Supth दिखता है। तो दोस्तों 12th क्लास के जो भी स्टूडेंट है Supth दिख रहा है तो इसका भी सीधा सा मतलब है आपकी सप्लीमेंट्री आई है, ठीक है। सप्लीमेंट्री आई, अब आपको क्या करना है, सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना है। सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरने के बाद में आपको केवल उसी विषय की फिर से सप्लीमेंट्री देनी, परीक्षा देनी होगी जिस विषय में आपकी सप्लीमेंट्री आई है, उसी विषय का पेपर आपको देना होगा, उसमें पास होना पड़ेगा। अगर आप पास हो जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर आप फेल हो जाते हैं तो फिर आप फेल माने जाएंगे और फिर आपको फिर से परीक्षा देनी पड़ेगी। लेकिन दोस्तों 10वीं क्लास के जो भी स्टूडेंट हैं, फॉर्म आपको एज और Supth दोनों विषय का भरना है, लेकिन परीक्षा भी दोनों विषय की देनी है, लेकिन पास केवल एक विषय में होना है। ये आपके लिए गुड न्यूज़ है 10वीं क्लास के स्टूडेंट के लिए। 10वीं क्लास के स्टूडेंट के लिए क्या गुड न्यूज़ है कि हैज और SUPTH form तो दोनों का भरना है, ठीक है, परीक्षा भी दोनों विषय की देनी है, लेकिन आपको पास केवल एक विषय में होना होगा। लेकिन जो 12th class के स्टूडेंट है उनका SUPTH की एक ही परीक्षा होगी और पास भी होना होगा। अगर फेल हो जाते हैं तो भी गड़बड़ काम हो जाएगा। लेकिन 10वीं क्लास के बच्चों के लिए गड़बड़ नहीं होगा, क्योंकि हैज और SUPTH में से आपको एक विषय परीक्षा दोनों देनी होगी, फॉर्म भी दोनों पढ़ने भरने पड़ेंगे, पैसे भी दोनों विषय के लगेंगे, लेकिन पास एक विषय में होना पड़ेगा। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई है। वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।